आज हम बनाएँगे Mix veg की रेसिपी। ये खाने में बहुत ही डिलीशियस लगती है और ये बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में हम डालेंगे सरसों का तेल। तेल को हाई फ्लेम पे अच्छे से गरम कर लेंगे ताकि जो इसका कच्चापन है वो बिल्कुल निकल जाए। तो लगभग एक से दो मिनट बाद हमारा जो तेल है वो अच्छे से गर्म हो चुका है। अब मैं यहाँ पे कुछ साबुत मसाले मिला रही हूँ, जैसे कि तेज पत्ता, दालचीनी, काली मिर्च, खड़ी इलायची और jeera. और ऊपर से मैंने थोड़ी सी इसमें हींग भी डाल दी है। अच्छे से इन्हें हम फ्राई करेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पे बारीक कटा हुआ लहसुन और अदरक का इस्तेमाल कर रही हूँ। इन्हें भी हम लगभग तीस सेकंड के लिए फ्राई करेंगे ताकि इनका जो कच्चापन है वो बिल्कुल निकल सके। अब मैंने यहाँ पे बारीक कटा हुआ प्याज लिया है, उसको हम इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो इसका puree भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैं यहाँ पे बारीक काट कर ही इस्तेमाल कर रही हूँ। अच्छे से प्याज को मिला लेंगे। दो से तीन मिनट इसे फ्राई होने देंगे और हमारा जो प्याज है वो अच्छे से ट्रांसलूसेंट कलर का हो चुका है। इसका जो कच्चापन है वो भी निकल गया है। तो आप देख सकते हैं हमारा जो प्याज है वो बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब मैं यहाँ पे बारीक कटा हुआ टमाटर और मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ। मैंने लगभग दो टमाटर का इस्तेमाल किया है। अच्छे से टमाटर को भी इसमें मिक्स कर लेंगे और ताकि इसे भी हम पका सकें। एक से दो मिनट हो चुका है, हमारा जो टमाटर है वो फ्राई हो रहा है। इसी समय हम मसाले डाल देंगे। मसालों में मैंने लिया है हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर और नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें और मसाले आप अपनी सब्ज़ी की क्वांटिटी के हिसाब से इसमें डाल दें। मसालों को भी हम अच्छे से मिला लेंगे और इसका रंग बदलने तक और ऑयल छोड़ने तक हम अपनी मसाले को कुक करेंगे। तो लगभग एक से दो मिनट हो चुके हैं और हमारा जो मसाला है वो अच्छे से पक चुका है। इसका रंग भी बहुत अच्छा आया है। कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल करने से हमारी ग्रेवी ने बहुत ही अच्छा कलर दिया है। तो हमारा जो मसाला है वो बिल्कुल पक के तैयार है। अब हम इसमें vegetables डालेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे aloo डाल रही हूँ और उसके साथ ही मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट की हुई फूल gobi ली थी, उसको डाल दिया है। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ मूली और गाजर। Vegetable जो आपको पसंद हो आप उनको डालें। जो देर से पकती हैं उन सब्जियों को मैंने पहले डाला है। अच्छे से इन्हें मिला लेंगे।
तो यहाँ मैंने अपनी सारी सब्जियों को अच्छे से मिला लिया है। तो अब मैं यहाँ पे डालूँगी थोड़ा सा पानी, क्योंकि ये सब सब्जियाँ हैं, इन्हें पकने में समय लगता है। तो पानी डालकर ढक कर लगभग हम इसे पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पे पकाएंगे। तो पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारा जो सब्जी है वो एटी परसेंट कुक हो चुका है। एक बार इसे चेक कर लेंगे हम। तो हमने इसे चला लिया है, अभी इसमें कसर बची है, इसलिए हम इसे अभी और पकाएंगे। ये रेसिपी बहुत ही जल्दी बन जाती है, बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने इसे बनाया है। आप इसे ज़रूर ट्राई करेगा, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और विंटर्स में तो ख़ास तौर पर इतनी सारी सब्जियों की वैरायटीज़ होती हैं, तो ये आप ज़रूर बनाएं। अभी हमारी जो सब्जी है वो ऑलमोस्ट कुक नहीं हुई है, तो अब इस टाइम पे हम जो हमारी जल्दी पक के तैयार सब्जियां हो जाती हैं उसको इसमें शामिल करेंगे। मैंने यहाँ पे बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी का इस्तेमाल किया है और थोड़ी सी मैंने शिमला मिर्च डाली है। इनको भी हम इसमें मिला देंगे। ये जो दोनों वेजीज़ हैं ये पानी लूज़ आउट करती हैं और इसमें पकने में भी बहुत ही कम समय लगता है, इसलिए इन्हें हम आखिरी में डालेंगे। अगर आप मटर डालना चाहते हैं तो आप इसी समय पे मटर भी डाल सकते हैं या फिर अपनी पसंद की कोई और vegetables भी। अच्छे से हमने इन्हें मिला लिया है और इन्हें भी हम, हम ढक कर कुक करेंगे ऑलमोस्ट दस मिनट के लिए बहुत ही धीमी आंच पर। दस मिनट हो चुके हैं, एक बार इसे चला लेंगे हम। यहाँ पे मैं कुछ मसाले मिला रही हूँ, जैसे कि गरम मसाला और आमचूर पाउडर। अगर आपको खट्टा कम पसंद है तो आप आमचूर ना डालें। और मैं यहाँ पे डाल रही हूँ मैगी मसाला। जो मैगी मसाला होता है उससे सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, आप भी इसमें ज़रूर डालें। और यहाँ पे मैंने रोस्टेड की हुई कसूरी मेथी का इस्तेमाल किया था। और अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी बारीक कटा हुआ धनिया। अच्छे से इसे हम मिलाएंगे और हमारी जो Mix veg की सब्ज़ी है वो बिल्कुल बन के तैयार है। बहुत ही झटपट बन के ये तैयार होती है और इसका टेस्ट बहुत ही डिलीशियस आता है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत ही पसंद आएगी। लंच बॉक्स में इसे पैक करें, कभी कोई गेस्ट आ जाए उनके सामने ही बना के सर्व करें, सबको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको कोई भी डाउट या कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बोल सकते हैं। मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you so much for watching my video. Like, share and subscribe my YouTube channel.